सरकास अपने मदे राश्ट्रवादी ची भूमे का नसल्याच प्रफुल पटेल याने स्पष्ट के लेले तर राज्जात भाजप वगुण सत्ता बनवली पाहीजे असा पवित्रा कॉंगरसे विजे वडेटी वारियाने गितला जनतेन भाजप शिवसे निला काउल दिला राश्ट्रवादी विरोधकान ची भूमे का बजा वेल असा पटेल याने सांगितले तर दुसरे कड़े शिवसे निची भूमे का सपश्ट होत नहीं तो परंत काही ही करता ना नहीं असा सुचक वक्त वे वडेटी वारियाने केले भाजपना सेने ला काही ही दिलनसले चा तोला सुधा यावेला तेने लगावलेला है यहां तक इस चुनाव के नतीजे का सवाल है आज मैं सपश्ट कहना चाता हूँ कि हम विपक्ष में कॉंग्रेस राष्टरवादी कॉंग्रेस पाइटी रहेंगे और जन्ता ने जो हमको जिम्मेदारी विपक्ष की दी है वो हम अच्छे से निभाएंगे उनको हमारी शुपकामना है जैसे मैंने कहा सरकार वो बनाए राष्टरवादी कॉंग्रेस और कॉंग्रेस इसमें कहीं भी हस्तक्षेप नहीं करेंगे यह मैं आपको सपश्ट कहना चाता हूँ अशिश बगितला अपन की प्रफुला पटेल थेट मन्टाए तनी भूमिकास पश्ट केलेली है कि आमाला विरोधक मणूनाच राहीचे आणी दूसरी कडे वडेटी वार मत्रव आउगदी विरोधात भूमिका व्यक्ते गत्ता ना देश्ता है सुवर्नाए यह राचकार नस्ता आणी तेच उल्गडून सांगाईचा है प्रफिलल ढटेल है राच्ट्रवादी चे राच्ट्रिया नेते आहे तर राज्यसा भेचे खासदार आहे किम्ब हुना राच्ट्रिया स्तरा वरती शरत पवारान नंतर राश्ट्रवादी कॉंगरेचे नमबर दो不會 नेते प्रफिलला पटेला है जा अर्थी प्रफुल्ल पटेल हे जाहिर करता है कि सेना भाजपला बहुमत में आलेला है मैंडेट तैंचा बाजुन लोकान नी दिलेला है, मतदारान नी दिलेला है कि नकीच भाजप आनी राष्टवादी एकमेकांचा संपरवकात असुशकतात आनी त्या अनुशंगा न प्रफुल्ल पटेल बोलतील पन प्रफुल्ल पटेल हे शरत पवारांचे निस्टावंत सहकारी आहे आज वर आपन त्याना राष्ट्य अस्तरावरती शरत पवारांचे खांदाला खांदाला उन बगित लेला है अनि जवाँ प्रफुल्ल पटेल अशा पद्दती चो विदान करता है त्या आर्थी राजप आतला सर्वा नेत्यांचा पली करड़ जाउन राष्ट्य अस्तरावर चे नेते प्रफुल्ल पटेल राष्ट्वादी कॉंग्रेच चावतिना विदान करता है कि आमाला सरकार मदे जाने आस कि वाँ सरकार पाठिम बादेने आस उटला ही सारस से नहीं है 2017 मुव्मेंट आठवा जहां निकालाचा दिवस होता दुपारी साड़े बारा वास्ता प्रफुल्ल पटेल हेच राष्ट्वादी चे नेते होते जे शरत पवरांचा बंगलेचा ठीकानी प्रसार माध्यमांशी बोल ले आनि तैननी नमाकता ही भाजब सरकारला पाठिम बादीला होता आता तेच प्रफुलल पटेल आता सांकता है कि बहुमत हे महायुतिला आहे सेना भाजबला आहे तैननी सरकार बनवाव त्या मदे राष्टवादी कॉंग्रेस ची कुटली भूमिका नसेल आमाला तैनना पाठिम बादी दाएचा नहीं है राष्टवादी कॉंग्रेस ला विरोधी भाकावरती बसाइचा है याचा आर्थ राष्टवादी कॉंग्रेस ला भूमिका गितलीली आहे आता कॉंग्रेस दोलायमान स्रितीमदे आहे कॉंग्रेस ला एक विंडो ओपन कराई ची है ती अशिया है कि भाज़प विराईस सरकार ज़र का ये तसेल तर आशा है वई सिवसेने सा सरकार बनवावा सिवसेने सा मुख्यमंत्री होई कॉंग्रेस ला बाहरून पाठिमबा देल तसे प्रयत्न दोनीस पातवी वरन होई शकताथ पन जार थी प्रफुल्ल पटेल हे जाहिर करता है राष्टवादी चे नेते मनुन जाहिर करता है कि राष्टवादी कॉंग्रेस विरोधी बाका वरती बसना रहे तसा मैंडेट आलेला है आनि मनुन मख आता सेने वरती हा आनि मनुन जाहिर करता है आनि मनुन जाहिर करता है कि राष्टवादी कॉंग्रेस विरोधात बसना रहे तसा मैंडेला है परवा पंत परदान नरेंदर मोधी याननी दिल्ली मदे जाहिर केलेला है अशा वड़ी मुख्यमंतरी हाँ भाजप्चास होना रहा है ही भाजप्ची ठरलेली स्ट्राटेजी आहे मुख्यमंतरी जरी सुछेना मागत असल मुख्यमंतरी पर तरी भाजप्ते देवु करनार जाहर खंड मदे जाहले जे जेज़ पीचा 20 जागा अस्तान ना उपमुख्यमंतरी पर भाजप्चास मनोरलाल खटर जे आदीचस मुख्यमंतरी है ते पुना रिपीट करते भाजप्चास होना देवेंदर फड़नवीस याननास पुना मुख्यमंतरी कराइचा आहे पन से जोड़ी करने हा प्रकार सेना भाजप मदे चाल लेला है आनि त्याचे बड़ी मग है कॉंग्रेस राष्टवादी चे नेते हुतिल की का है अशी शंका है पन जा अर्थी मैंडेट है महायुति ला लेला है महायुति चे सरकार बनेल भाजपला अजो नहीं वाटता है कि 31 अक्टोबर चा जो मूरता है जो 2014 चा मूरता है तो आता पुना दिवाई नंतर महारास्तात याही सरकार साथी आवा आनि त्या दुर्ष्टी न अतीशे वेगवान घडा मोडी पड़ी चा माग सेना असेल भाजप असेल कॉंग्रेस असेल राष्टरवादी असेल या पुड़े मांडे लेनी तैंची बोलवन करेल असे वाटता है खोली आनि जेजेपीचा 20 जागा अस्ताना तैना उपमुक्यमंत्री पद देऊ के लेला है तसच कही सा महारास्ताता ही भाजप करूपाता है पन इतका करूपात नहीं कि मुक्यमंत्री पद सेनेला देल कुटलाई परिस्तित भाजप मुक्यमंत्री पद सेनेला देनार नह यह उत्तर महत्वाचा है, अतीशे वेगान घडा मोडी चाल लेले आहे, सेने कड़न भाजब वर्ती दबावानना चा परेतन होतो है, त्या कुर्गोड़ी तुन प्रतेक जन जाहिर वक्तविय करता है, मगते प्रफुल पटेलां से वक्तविया सेल, प्रताफ सरनाइकां से वक्तविया सेल, अब्दुल सत्तार यां से वक्तविया सेल, क्यों विजे वड़ेटिवार यां से वक्तविया सेल, क्यों बाड़ा साइब थोरा यां से शरत पारानना भेटना सेल, यहा पड़्दया माक आपने बार्गेंगे पार अबने मंत्री पदूरेगेश सब्डूर और धायोगी कर्या उप्हों वर्ष मुख्यमंत्री पदसेल और निम्भी निम्भी मंत्री पदसेल अस्तिल अब भाजब काय मनता है यह कुटज आले ले नाहीं है त्या आए वजी प्रफूल पटेल यांचे जे विदान है कि रास्टवाधी कॉंग्रेस सत्य सोबज जानार नाही पाठिम बादेनार ना क्या सगया मध्याता शिवसेना जा पद्धतीनी पाठ्वर्श अपमान सहन करत हुती तसा आत्ता सहन करना ने हितर गेला दोन दिवसा दिसलेलेचे मग जर मुख्यमंत्री पद मियात नसेल तर शिवसे आशिष्टुमाला थामवते दोन मिंटा सेटी अपला करे शरत पवा मनाले होते जनतीन विरोधी पक्षात बसवले असा शरत पवार मन्टायत तेमने आपन विरोधका होत बारा साय थोरा तड़ी शरत पवार अंची काही वड़ा पुर्वेश बारा मती मधे भेट जली बंददारा आड दोखान मधी चर्चा जली या वेला सुप्रिया सुड असुदेत कि मा रोहित पवार सुद्धा उपसित होते या संदर पतपन पुना एकदा चर्चा करना रहूत आशिश शरत पवार अननी सुद्धा ता भुमेकास पष्ट के लेली आही कि आमी विरोधात तच बसणा रहूत विरोधी बाकावर बसणा तच आमाला जास्त रस उपेकास जास्त पवार अननी कंग्रेस बड़र अननी कंग्रेस बड़ं आ और प्रसंगीि रह को जास्त पवार अननी कंग्रेसमदे याव के वड़ पक्ष विलिन करावा या सुद्धा हल चाली चालेले आयेद। याव के वड़ पक्ष विलिन करावा या सुद्धा हल चाले आयेद। याव के वड़ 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 चाले आयेद।